Hello student, my name is Manish. आज मैं बताने वाला हूं छत्तीसगढ़ बोर्ड परीक्षा 2021 के संबंध में परीक्षा एवं परीक्षा फल समिति का एक संयुक्त बैठक हुआ, जिसका टॉपिक था कक्षा दसवीं की स्वाध्याय यानी कि प्राइवेट एवं रेगुलर स्टूडेंट के प्रयोजना संबंधी कुछ निर्णय लिए गए। उसके संबंध में स्टूडेंट को पूरा स्पष्ट जानकारी बताने वाला हूं इस वीडियो के माध्यम से। तो स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करता हूं वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए और इन्फॉर्मेशन के बारे में स्टूडेंट को अवगत कराएं। स्टूडेंट जो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर पाए तो चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए। टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। टॉपिक है छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर परीक्षा एवं परीक्षा फल समिति की एक संयुक्त बैठक हुआ 11 मई 2021 को दोपहर के तीन बजे ये बैठक संपन्न हुआ। तीन टॉपिक थे उनके पास। पहला टॉपिक है पूर्व बैठक के कार्यवृत्त का अनुमोदन हुआ। समिति द्वारा पूर्व बैठक दिनांक 7 मई 2021 की वर्चुअल बैठक का कार्यवाही विवरण का अनुमोदन किया गया। सेकंड है आपका कक्षा दसवीं की परीक्षा में स्वाध्याय। स्वाध्याय क्या होता है स्टूडेंट? प्राइवेट स्टूडेंट के परीक्षा परिणाम एवं नियमित छात्रों के प्रायोजना प्रायोगिक परीक्षा के संबंध में एक टॉपिक है। इस पर वर्चुअल बैठक पर निर्णय लिया गया है, प्रस्ताव रखा गया है। कोविड नाइन्टीन के मद्देनज़र कक्षा दसवीं की परीक्षा निरस्त की गई है। वो चाहे आपका स्वाध्यायी स्टूडेंट हो चाहे वो रेगुलर स्टूडेंट हो। स्वाध्यायी आंतरिक मूल्यांकन असाइनमेंट के आधार पर परीक्षा परिणाम जारी करने का निर्णय लिया गया है। इसमें दो प्रस्ताव रखे गए हैं। कक्षा दसवीं के स्वाध्याय यानी कि प्राइवेट छात्रों का कोई असाइनमेंट नहीं लिया गया है तो उनको अंक कैसे दिया जाएगा। स्वाध्यायी छात्रों को सैद्धांतिक परीक्षा यानी कि पूर्व में परीक्षाएं एवं प्रायोजना प्रायोगिक परीक्षाओं में न्यूनतम अंक देकर परीक्षा परिणाम घोषित करने का प्रस्तावित है। यदि कोई छात्र प्राप्तांकों से संतुष्ट नहीं होता है तो आगामी परीक्षा में श्रेणी सुधार के माध्यम से परीक्षा में सम्मिलित हो सकता है, इंक्लूड हो सकता है। सेकंड मेन पॉइंट है नियमित छात्रों के प्रायोजन। नियमित छात्रों के प्रायोगिक परीक्षाओं के लगभग निन्यानवे प्रतिशत अंक प्राप्त हो चुके हैं। कोविड नाइन्टीन के कारण जो छात्र, स्टूडेंट को पता होगा कोविड नाइन्टीन संक्रमण इतना बढ़ गया था कि कोई स्टूडेंट अगर ऐसा भी हो सकता है कि प्रायोगिक एग्ज़ाम नहीं दे पाए हो तो उनको न्यूनतम उत्तीर्ण अंक प्रदाय करने का प्रस्तावित है। उक्त प्रस्ताव समिति के समक्ष अनुमोदन हेतु सादर प्रस्तुत है।
उसके बाद तीसरा आपका टॉपिक है बच्चों, मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है हाई स्कूल यानी कि कक्षा दसवीं वर्ष 2021 की सैद्धांतिक अंकों को अधिकतम बहत्तर अंक तक मान्य किए जाने, सैद्धांतिक अंकों को बहत्तर प्रतिशत अंक तक मान्य किए जाने तथा प्रावीण्य सूची जारी नहीं किए जाने के संबंध में जानकारी दिया गया है। कोविड 19 महामारी के मद्देनज़र कक्षा दसवीं की परीक्षा निरस्त की गई है। स्टूडेंट को ये इन्फॉर्मेशन पहले से ही जानकारी है। आंतरिक मूल्यांकन यानी कि असाइनमेंट के आधार पर परीक्षा परिणाम जारी करने का निर्णय लिया गया है। मंडल ने प्रत्येक विषयक हेतु असाइनमेंट छात्रों को जारी किए थे, जिनका उत्तर लिखकर छात्रों को शाला में जमा करने का निर्देश दिए गए थे। चूँकि असाइनमेंट छात्रों द्वारा घर से लिखकर जमा किया गया है, अतः अनेक छात्रों शत प्रतिशत अंक प्राप्त होने की संभावना है। अतः यह प्रस्ताव किया गया है कि प्रत्येक सैद्धांतिक विषयों में अधिकतम बहत्तर अंक मान्य किया जाएगा। एक पैरामीटर समझ लीजिए, एक रेंज आपके लोगों के लिए बना लिया दिया गया है। असाइनमेंट के केवल बहत्तर अंक आप लोगों को दिए जाएंगे। हो सकता है कि पूर्व के अंकों को और मिलाकर इसको सौ प्रतिशत पूरा किया जाए। असाइनमेंट के आधार पर अंक दिया जाकर परीक्षा परिणाम जारी किया जाना है। अतः इस वर्ष प्रावीण्य सूची जारी नहीं किए जाने का प्रस्ताव रखा गया है। तो स्टूडेंट को इन्फॉर्मेशन समझ में आ गया होगा, यानी कि असाइनमेंट के मैक्सिमम पैरामीटर है आपके बहत्तर अंक आप लोगों का मान्य किया गया है, सेवेंटी टू अंक दिए जाएंगे, उन्हीं को वेटेज दिया जाएगा और उसी को कैलकुलेट करके आपका हंड्रेड परसेंट भी किया जा सकता है। तो आपको ये चीज़ें समझना है। पूरा चीज़ यहाँ पर देख सकते हैं। प्रोफेसर वी के गोयल जो सचिव है छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर के, उनके सिग्नेचर है। पूरा आपका ये ऑफिशियल लेटर है, ग्यारह मई 2021 को जारी किया गया है। इन्फॉर्मेशन कैसा लगा स्टूडेंट को कमेंट बॉक्स पर बता सकते हैं, क्या ये उचित लगा अनुचित है, स्टूडेंट कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताएं। Thanks for watching video, please subscribe here channel. Thank you.